JST काउंसल ने आम लोगों की ज़रूरत की कई वस्तूओं और से टाक्स की दरों में कटौती की है, सिदेश के सभी लोगों को फायदा मिलने वाला है काउंसल ने कुल 23 वस्तूओं और से रेट में कटौती करने का एलान किया है नई दरे एक जनवरी 2019 से लागू हो जाएंगी केंदर सरकार ने नए साल पर आम लोगों को बड़ी रहा देते हुए 23 वस्तों और सेवाओं पर GST रेट खटा दिये हैं GST काउंसिल की 31 वी बैठक में इस पर फैस्टा लिया गया वहनों की फुली, ट्रांसमिशन सॉफ्ट और क्रैंक, गेर बॉक्स, 32 इंच तक के मॉनिटर और टीवी, पुरानी या रिट्रीटिड नियूमेटिक रबर की टायर, लीथियम आइन बैटरी वाले पावर बैंक, डिजिटल कैमरे और वीडियो कैमरा रिकॉर्डर, वीडियो से जुड़े उपकरण, और खेल में इस्तिमाल में लाए जाने वाले अन्य सामान पर 28 की जगे 18 फीसिदी GST लगेगा, साथी सिनेमा टिकेट, माल वहाक वाहनों का थर्ड पार्टी मोटर बीमा, और कई बैंकिंग से वाएं सस्ती हो जाएंगी, ये फैसले एक जन्वरी से लागू होंगे, 12 फीसिदी कर दिया गया, बैंकों की तरफ से प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत प्राथमिक बचत खातल धारकों को मोहया कराये जाने वाली सेवाव को GST से मुक्त कर दिया गया, साथी 100 रुपे से उपर की सिनेमा की टिकेट पर GST की दर को 28 फीसिदी से घटा कर 18 फी अबी देख नहीं पारता, डाउनलोड करना, ये करना, वो करना, अभी सीधे हाल में आके देख पाएगा, वह अच्छा लग रहा है, और भी चीजों पर हुआ है, ये बहुत अच्छा लग रहा है, पर फाइदा मनत होगा, GST कम होगा, तो सबको फाइदा होगा, और एंट के लिए बनाए जाने वाले वहनों के कलपुर्जे पर 28 की जगह 5 फीसदी GST होगा, इस बाद ग्रहनियों को खास रियाद दी गई है, बहुत ही अच्छा मोदी सरकार ने इतना अच्छा किया है, कि GST में देखी जो हम लोग सबजियां वेगरा में और रेट कम कर दिया है, इसके बाद बहुत लोग आजकल तो बहुत जादे मुवी का तो आजकल बच्चे का जो निव जेनरेशन है, वो मुवी देखना बहुत पसंद करता है, इतना रेट था उसमें इतना कम कर दिया उनोंने रेट और अच्छी से और देख सकते हैं, बच्छे लोग और हम लोग सबजिया वगरा खरीद रहे थे, वो हमें बहुत सस्ते में मिलेगा, जो मुवी टीकर्स जिसका आस्मान छू रहा था, उसका दर्स कम हो गया, तो मुझे लग रहा है रोजमर्रा की जिन्दगी में लोगों पे ये अच्छा मतलब लोगों को ये अच्छा खासा मतलब बच कर देगा, जी एस्टी की दरों में कटोती का सीधा लाप उपभोकताओं को तो होगा ही, साथ ही दुकानदारों को भी फायदा होगा, वेपिंचोहान, राज्यसभा टीवी